Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन। ये आपका क्वेश्चन नंबर नाइन है, Chapter-12 है डाटा हैंडलिंग, Worksheet-1 है सेवन्थ क्लास में, उसका क्वेश्चन नंबर नाइन करेंगे। नाइन और टेन दोनों ही क्वेश्चन इस वीडियो में करवाऊंगी। The mean of eight number is twenty seven. जैसा क्वेश्चन हमने एट किया था, एट्थ क्वेश्चन किया था, उसी जैसा ही आपका क्वेश्चन नंबर नाइन है, बस उसमें वन नंबर को एक्सक्लूड किया था, यहाँ पर इंक्लूड किया है। The mean of eight number is twenty seven, if one more number is included, एक नंबर को और इंक्लूड ऐड कर दिया जाए, then the mean is twenty six, find the included number. तो अब हम यहाँ से देखो, पहले जो चीज़ दी हुई है आप उसको ऐसे कैसे लिखो, the mean of eight number, मैं यहाँ बीच में लाइन लगा रही हूँ, यहाँ पर मैं लिखूँगी mean of eight numbers, eight numbers is twenty seven. ठीक है, क्वेश्चन में यही दिया हुआ था, जो एट नंबर था उनका मीन कितना दिया हुआ है, twenty seven. If one more number is included, एक नंबर को और इंक्लूड कर दिया जाए। अब आप ये बताओ, एट नंबर तो पहले से है, एक नंबर और ऐड कर देंगे तो टोटल कितने हो जाएंगे, एट प्लस वन नाइन। तो मुझे यहाँ दिया हुआ है मीन ऑफ नाइन नंबर्स, वो कितना दिया गया है मेरे पास, ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, अब आपसे ये पूछा गया है फाइंड द इंक्लूडेड नंबर, कि वो ऐसा कौन सा, वो जो नंबर आपने डालना है ना उसकी वैल्यू कितनी है, आपसे ये पूछा गया है इंक्लूडेड। तो अब आप यहाँ से देखो, आप ये इजी क्वेश्चन है, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है ना आपके पेपर में तो मतलब मान लो आसान है। आपको ये जो एट नंबर है इनका सम निकालना है, ये जो नाइन नंबर है इनका सम निकालना है, और मैंने आपको सिखाया है सम कैसे निकालते हो, सम ऑफ एट नंबर्स, एक नंबर तो है ट्वेंटी सेवन। ठीक है, अब आ, सभी की वैल्यू ये उनका मीन आया हुआ है एट नंबर का, और अगर आपको उन एट नंबर का सम निकालना है तो आप मीन को कितने से मल्टीप्लाई करोगे, एट से। ठीक है, ऐसे ही यहाँ पर आपको निकालना है सम ऑफ नाइन नंबर्स, तो आप क्या करोगे, इस ट्वेंटी सिक्स को मल्टीप्लाई करोगे, जितना भी मीन हो और जितने भी नंबर हो उनको क्या कर दो, मल्टीप्लाई। ठीक है, यहाँ से इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, फाइव एट टू ज़ा सिक्सटीन प्लस फाइव टू वन सिक्स, और यहाँ से सम ऑफ नाइन नंबर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी सिक्स को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा टू थर्टी फोर। ठीक है, अब हम देखो, अब आपको बताओ एट नंबर है उनका तो मीन आ रहा है टू हंड्रेड, सम आ रहा है टू हंड्रेड सिक्सटीन, और जो नाइन नंबर है उनका सम आ रहा है टू थर्टी फोर। थोड़ा सा कहने के लिए देखो, रुपये में ही मैंने आपको पहले एग्जाम्पल दिया था, अभी भी आपको वही बता रही हूँ कि आप एट स्टूडेंट हो, आप एट फ्रेंड्स हो, आपके पास जितने भी रुपये थे आपने टोटल किया तो वो कितने आ रहे हैं, टू हंड्रेड सिक्सटीन। आपका एक फ्रेंड और आ जाता है, वो भी अपने रुपीज़, वो भी आपकी जितनी कंट्री है उसमें वो सारे रुपीज़ डाल देता है। तो अब की बार आपने देखा आपके पास कितने रुपीज़ हो गए हैं, टू थर्टी फोर। अगर हम आप ये देखना चाहो कि वो जो नया बच्चा आया था, जो आपका नाइन्थ फ्रेंड आया था, उसने कितने रुपीज़ डाले हैं, तो आप ये बड़े वाले सम में से इस छोटे वाले को क्या करोगे, माइनस। इतना तो आप सब बच्चे वैसे भी करते हो कि अगर आपको कोई हिसाब करना तो आप इसी तरीके से करते हैं। तो हम यहाँ से लिखेंगे देयरफॉर <clears throat> इंक्लूडेड नंबर, तो उसके लिए आप क्या करोगे, ये जो नाइन नंबर का सम है टू थर्टी फोर, इसमें से जो एट नंबर का सम है टू हंड्रेड सिक्सटीन, आप उसको क्या कर दोगे, माइनस, ठीक है। जब माइनस करेंगे तो कितना आएगा यहाँ से, फोर्टीन में से सिक्स माइनस होगा तो यहाँ से आपका आएगा एट, यहाँ टू रह जाएगा, टू में से वन होगा तो वन, तो आपका आंसर आ जाएगा एटीन, ठीक है। अब आपका इस वर्कशीट का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन, इसको ध्यान से देखना है, ये क्वेश्चन अलग है, थोड़ा सा लेंदी भी है, आप ध्यान से देखोगे। In a certain hospital the mean birth rate of a week was thirty five, ठीक है। अब एक पूरा वीक है, ठीक है, वीक में कितने डेज होते हैं, सेवन डेज, ठीक है। उन सेवन डेज में से उनका उन्होंने मीन निकाला और तो वो कितना आता है, thirty five. The mean birth rate of a week was thirty five. देखो इसको मैं आपको पहले मीनिंग बताती हूँ, इसका मीनिंग क्या है। अब ऐसा तो है नहीं कि मतलब हर एक दिन फिक्स है कि हाँ आ, ए मंडे को मान लो कि फोर्टी बच्चों का बर्थ हुआ तो ट्यूसडे को भी फोर्टी होगा, ऐसा तो नहीं है। किसी दिन कम बच्चों का बर्थ हुआ, किसी दिन ज़्यादा बच्चों का बर्थ हुआ, लेकिन उन्होंने उसका मीन निकाल दिया कि मतलब अगर आपसे कोई पूछा जाए कि एवरेज की अंदाज़ा लगा के बता दो कि कितना है, तो उन्होंने बताया कि हर एक दिन कितने हो रहे हैं, थर्टी फाइव बर्थ हो रहे हैं उस हॉस्पिटल में, ठीक है। If the mean birth rate from Monday to Thursday was thirty five, देखो मैं यहाँ लिख रही हूँ मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, जगह कम रह जाएगी ऐसे तो, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, ठीक है। थोड़ा छोटा छोटा सा करके लिखा है क्योंकि वहाँ जगह नहीं है उधर। Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ठीक है, हो गए, हाँ ठीक है, कंप्लीट है। तो अब आप यहाँ से देखो, इसमें अब आपको क्या बताया गया है कि ये जो हर एक दिन इसमें कभी कम कभी कम बच्चों का बर्थ हो रहा है, कभी ज़्यादा का हो रहा है, लेकिन उन्होंने बोला मीन मतलब कि अंदाज़ा लगा कि हर एक अगर अप्रोक्सीमेटली आपसे पूछा जाए कि हर रोज़ कितने हो रहे हैं, तो उन्होंने बोला उनका मीन निकाल के उन्होंने बताया कि यहाँ पे भी थर्टी फाइव, यहाँ पे भी थर्टी फाइव, मतलब अगर मान लीजिए जैसे यहाँ पर फोर्टी हो रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे थर्टी हो रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया कि उनको बराबर करने के लिए क्या थर्टी फाइव थर्टी फाइव कर दो, ठीक है। तो यहाँ हर रोज़ कितना हो रहा है, थर्टी फाइव, ये मीन बताया उन्होंने। लेकिन उन्होंने बोला if the mean, चलो मैं यहाँ लिख देती हूँ, लिखूंगी उसके साथ साथ आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा। Mean birth rate of a week was thirty five, तो मैं यहाँ लिख रही हूँ mean birth of a week, week मतलब seven days, mean birth of seven days ये आपको कितना दिया गया है, थर्टी फाइव, ठीक है, कितना दिया गया है, थर्टी फाइव। लेकिन अब उन्होंने बोला है, अब यहाँ से लिखना मत, पहले क्वेश्चन समझ लेना क्योंकि मैं थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ के करूँगी इसको। If the mean birth rate from Monday to Thursday was thirty two, Monday to Thursday मतलब यहाँ तक कितने दिन बनेंगे, Monday to Thursday, Monday to Thursday आपके कितने बनेंगे, one two three four. Mean of, mean of या फिर मीन बर्थ लिख लो, mean birth rate from Monday to Thursday, Monday to Thursday, ये आपको कितना दिया गया है? थर्टी टू। और मंडे टू टू थर्सडे कितने डेज़ हैं? ये फोर डेज़ हैं, ठीक है। ये भी समझ आ गया कि पहले चार दिन है, अगर पूरे हफ्ते का निकालते हैं तो, तो थर्टी फाइव आता है, लेकिन अगर सिर्फ पहले फोर डेज़ का मीन निकालते हैं तो कितना आता है? थर्टी टू। और हमें बताया गया है and that of Thursday to Sunday. अब मैं यहाँ पर दूसरा पेन यूज़ कर रही हूँ। अब आप यहाँ देखो, उन्होंने बोला है and that of Thursday to Sunday. यहाँ से देखो थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे की ये जो बाद वाले चार दिन हैं, ठीक है, ये जो बाद वाले चार दिन हैं, ठीक है, यहाँ पर ये जो बाद वाले चार दिन हैं इनका भी मीन मुझे अलग से निकाल के दिया है। यहाँ पर मैं लिख रही हूँ थोड़ा नीचे, mean, mean of mean birth, mean birth rate from Thursday to Sunday, ठीक है, ये कितना दिया हुआ है? बाद के चार दिनों का कितना दिया हुआ है? थर्टी सिक्स। यहाँ दिखा देती हूँ थर्टी सिक्स, ठीक है, थर्टी सिक्स। ये भी कितने हैं? फोर डेज हैं, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ से समझ आया होगा कि अगर पूरे वीक का बताते हैं तो, तो कितना मीन है? थर्टी फाइव। पहले चार दिन का बताते हैं मीन तो कितना है? थर्टी। मतलब अलग अलग डाटा का निकाला हुआ ना, पूरे डाटा का इकट्ठा निकालते हो तो थर्टी फाइव आता है, पहले चार दिन का निकालते हो मीन तो थर्टी टू आता है, बाद वाले चार दिन का निकालते हैं तो थर्टी सिक्स, ठीक है। इतना समझ आया। अब आप ये बताओ, मैंने आपको सम भी निकालना निकालना सिखाया हुआ है। अगर मैं आपसे कहूँ mean birth rate of seven days तो ये आता है थर्टी फाइव, तो अगर मैं पूछूँ sum of birth of seven days, अगर सात दिन हैं उनका टोटल सम, टोटल कितने बर्थ हुए हैं, sum of birth of seven days, वो कितना आएगा? थर्टी फाइव है। अगर सम निकालना तो सेवन है तो उसको कितने से मल्टीप्लाई कर देंगे? सेवन से, ठीक है। तो थर्टी फाइव को आप यहाँ सेवन से मल्टीप्लाई करो तो कितना आएगा? सेवन फाइव ज़ा thirty five, five three, seven three ज़ा ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन में <clears throat> थ्री और ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फोर, ठीक है, टू फोर्टी फाइव। अब आप यहाँ से देखो, अब ये तो हुआ पहले सात दिन का, अब ये, ये फर्स्ट फोर डेज़ का है, तो अगर मैं फर्स्ट फोर डेज़ का सम निकालना चाहूँ तो क्या आएगा? Sum of birth of first four days लिख देती हूँ मैं, फर्स्ट फोर डेज़, पहले चार दिन, उनका कितना आएगा? थर्टी टू को मल्टीप्लाई कर दो, पहले चार दिन है तो उसको कितने से मल्टीप्लाई कर देंगे? चार से कर देंगे, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, कितना आ जाता है? वन ट्वेंटी एट। ये तो हुआ पहले चार दिन में, मतलब अगर आप देखो थोड़ा सा इसको ना कंफ्यूज नहीं होना, पहले सात दिन, अगर आपसे कोई ये पूछे कि हमें मीन से कोई मतलब नहीं है, मीन तो चलो जो कुछ निकल रहा है नहीं, अगर आप अपने पेरेंट्स मतलब अगर आप आपके जो ग्रैंड पेरेंट्स अगर आप उनको बोलोगे ना कि एक वीक है उसमें मीन बर्थ थर्टी फाइव है तो शायद उनको समझ ना आए। लेकिन अगर आप ये बताओगे कि इस वाले हॉस्पिटल में सेवन डेज़ में सम ऑफ बर्थ कि जितने बच्चे हुए हैं उन, उनका सम कितना है टू फोर्टी फाइव, मतलब तो वो उसको अच्छे से समझ जाएंगे कि पूरे हफ्ते में मिला के कितने बच्चों का बर्थ हुआ इस हॉस्पिटल में टू फोर्टी फाइव। ऐसे ही यहाँ से पहले चार दिन का मीन बताओगे तो शायद उन्हें समझ ना आए, लेकिन अगर आप ये बताओगे कि पहले चार दिन में उस हॉस्पिटल में कितने बच्चों का बर्थ हुआ है वन ट्वेंटी एट का, तो शायद उन्हें ज़्यादा अच्छे से समझ आए। तो ऐसे ही अब हम यहाँ से निकाल लेंगे। मुझे पता है लास्ट के जो फोर डेज़ हैं उनका मीन कितना दिया हुआ है थर्टी सिक्स, तो मैं यहाँ से निकालूंगी sum of birth of last four days, last four days, तो वो कितना आ जाएगा, इस थर्टी सिक्स को हम कितने से मल्टीप्लाई कर लेंगे फोर से। अब ये कितना हो जाएगा four six <clears throat> four six ज़ा ट्वेंटी फोर, टू फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और टू फोर्टीन, ठीक है, वन फोर्टी फोर। अब आप मुझे ये बताओ, यहाँ से इसको ध्यान से देखना, ये तो पहले सात दिन का, ये तो पूरे सेवन डेज़ का दिया हुआ है। अगर मैं ये जो वन ट्वेंटी एट है और ये जो वन फोर्टी फोर है, अगर मैं इनको ऐड करूँगी तो ये कितने दिनों का सम निकलेगा, फोर डेज़ ये है और फोर डेज़ ये है, तो ये तो कितने दिन का निकल जाएगा, टोटल एट डेज़ का निकलेगा, ठीक है। आप ये मत कहना कि मैम वीक में तो सेवन डेज़ होते हैं, लेकिन अब अगर आप यहाँ ध्यान से देखोगे पहले चार दिन लिए तो भी थर्सडे को काउंट किया, बाद वाले चार दिन लिए तो भी थर्सडे को, तो अपने आप एट हो नहीं जाएंगे। क्यों, जब one two three four five six, लेकिन यहाँ पर थर्सडे को टू टाइम काउंट किया तो सिक्स प्लस टू कितना हो जाएगा एट, ठीक है। पहले चार और बाद के चार, तो चार और चार तो आठ होंगे ना। तो अब हम यहाँ से अगर मैं लिखूँ, मैं यहाँ से लिखूँगी sum of birth, sum of birth of first four, first four plus last four is equal to eight days. आठ दिनों का कितना बनेगा, तो यहाँ से वन ट्वेंटी एट और वन फोर्टी फोर को हम क्या कर देंगे ऐड। जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास आएगा टू सेवेंटी टू, ठीक है। अब आप ये बताओ, <clears throat> यहाँ से देखो ध्यान से, ये तो है सात दिनों का, ये है आठ दिनों का, ठीक है। ये तो कितना है, यहाँ से मैं लिख देती हूँ इसको, ये तो है सेवन डेज़ का टोटल सम और ये है आपका एट डेज़ का टोटल सम। अगर मैं एट डेज़ में से सेवन डेज़ का माइनस करूँगी तो एक दिन का आएगा, इतना तो आपको वैसे भी पता है। अगर एट डेज़ में से सेवन डेज़ का सम माइनस करेंगे तो वन डे का आएगा, और वन डे वो कौन सा होगा, वो तो वही होगा जो रिपीट हुआ है। थर्सडे पहले चारों को काउंट किया उस दिन भी और बाद वालों को काउंट किया उस दिन भी, ठीक है। तो वो कौन से दिन का निकल जाएगा, थर्सडे का। तो हम यहाँ से लिखेंगे therefore Number of birth on Thursday, तो उसके लिए क्या करोगे, एट डेज़ के सम में से टू सेवेंटी टू में से यहाँ से जो सेवन डेज़ का सम है टू फोर्टी फाइव, आप उसको माइनस कर दोगे तो ये आपका आ जाएगा ट्वेल्व में से फाइव माइनस होगा सेवन, सिक्स में से फोर माइनस होगा टू, ट्वेंटी सेवन बर्थ, ठीक है। तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। थोड़ा सा आपको मैं एक बार और जल्दी से समझा देती हूँ क्या करना है। पहले तो पूरे वीक का दिया हुआ था सेवन का, तो आप मीन को सेवन से मल्टीप्लाई करना। पहले चार दिन का मीन दिया हुआ था तो थर्टी टू को फोर से मल्टीप्लाई करना। बाद वाले फोर का दिया हुआ है मीन थर्टी सिक्स, तो उसको फोर से मल्टीप्लाई करोगे। ये भी फोर डेज़ हैं, ये भी फोर डेज़ हैं। अगर वन ट्वेंटी एट और वन फोर्टी फोर तो इनका टोटल करोगे तो four plus four eight days का हो जाएगा। तो ये कितने दिन का आ गया, एट डेज़ का। तो अगर एट डेज़ के सम में से सेवन डेज़ का सम माइनस करोगे तो वन डे का बचेगा, और वो वन डे कौन सा होगा, इतना तो आपको यहाँ से अंदाज़ा लग ही गया होगा कि ये भी फोर है, ये भी, तो ऐसी कौन सी चीज़ थी जो रिपीट हो रही थी, रिपीट कौन सा हो रहा था, थर्सडे हो रहा था। तो वो जो माइनस करके जो आंसर आएगा वो थर्सडे के ही बर्थ रेट आएंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैंने आपको क्वेश्चन टेन समझाने की कोशिश की है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। इस चैप्टर की जो भी प्लेलिस्ट बनेगी और पीडीएफ बनेगी और जो मेरा टेलीग्राम चैनल है, मैंने सिक्स्थ का भी और सेवन्थ का भी टेलीग्राम चैनल एक ही है। जिन बच्चों ने पहले से उसको एप्लीकेशन को डाउनलोड किया होता तो उसी पे ही मैं पीडीएफ डाल रही हूँ, आप वहाँ से देख लेना। Thank you so much.